Brought to you by Agilis Diagnostics भेल टेस्ट की बाद आती है तो मैं फ्रोसा करता हूँ इंडियांस लार्जस डागनोस्टिक्स कमपनि अजिलिस डागनोस्टिक्स खुद को टेस्ट करते रो नमस्कार बहुत स्वगत है आपका आप देख रहे हैं किस्मत कनेक्शन और मैं हूँ आपके साथ शेलेंद्र पांडे बात करेंगे बारा राशियों के दैनिक राशी फलकी और कारिक्रम के अंत में आपको बताएंगे एक लकी टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में तो चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं और सबसे पहले जानते हैं पंचांग दिनांग 26 सितंबर 2024 दिन ब्रिहस्पतीवार तिथी है आश्विन कृष्ण पक्ष की नवमी तिथी दोपहर 12 बच के 25 मिनट तक नक्षत्र है पुनरवसू नक्षत्र रात के 11 बच के 34 मिनट तक चंद्रमा मिथुन राशी में संचरण कर रहे हैं शाम के 5 बच के 13 मिनट तक राहुकाल का समय दोपहर 1 बच के 30 मिनट से लगभग 3 बजे तक दक्ष्र दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासी पीली सरसों खाकर और भगवान का समरण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे अब जानते हैं दिनांग 26 सितंबर 2024 दिन ब्रिहस्पतिवार को प्रातह काल पांच बचकर 30 मिनट पर ग्रहों की स्थिती क्या है बुद्ध, सूर्य और केतु विद्यमान हैं कन्याराशी में शुक्र विद्यमान हैं तुलाराशी में शनी कुम्भ राशी में, राहु मीन राशी में, ब्रिहस्पति व्रिशब राशी में और चंद्रमा तथा मंगल फिलहाल संचरण कर रहे हैं मिथुन राशी में ग्रहों की इसी स्थिती के आधार पर आगे हम जानेंगे कि आपका दैनिक राशी फल कैसा रहने वाला है अब जान लेते हैं मेश, व्रिशब, मिथुन और करक राशी के लोगों का दैनिक राशी फल मेश, राशी, आर्थिक स्थिती आपकी अच्छी रहेगी परिवार की चिन्ताएं आपकी समाप्त होंगी सर्दी जुखाम की समस्या आपको हो सकती है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा ब्रिशब राशी, धन लाब के योग बन रहे हैं कोई शुब सूचना आपको प्राप्त होगी मानसिक चिन्ता आपकी समाप्त होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन बेहतर होगा मिथुन राशी, धन सम्मान उपहार की प्राप्ती होगी करियर की इस्थिती आपकी कुल मिलाकर ठीक रहेगी रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे भगवान को अगर पीले फूल अरपित कर दें तो दिन बेहतर होगा करकराशी, स्वास्थि का ध्यान बनाए रखें काम का दबाव आपको परिशान कर सकता है कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे एक लकी टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में अब जान लेते हैं सिंग, कन्या, तुला और व्रिश्चिक राशी के लोगों का डैनिक राशी फल सिंग राशी पारिवारिक समस्याएं आपकी हल होंगी धन लाब के योग आपके बन रहे हैं वाहन सावधानी से चलाईएगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा कन्याराशी करियर की स्थिती में आपके सुधार होगा धन की स्थिती बेहतर रहेगी और संतान पक्ष की उन्नती होगी भगवान को अगर पीले फूल अरपित कर दें तो आपका दिन बेहतर होगा तुलाराशी नौकरी में लाब के योग बन रहे हैं नई जिम्मेदारियां आपको मिलेंगी आर्थिक स्थिती में आपके सुधार होगा भगवान को अगर पीले फूल अरपित कर दें तो दिन बेहतर होगा व्रिश्चिक राशी मानसिक चिंता रह सकती है महत्वपूल्ड काम आपका रुख सकता है जीवन साथी के सहयोग से हाला की इस्थितियों में सुधार होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर केले का दान कर दें तो दिन की मुश्किले कम हो जाएंगी कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे एक लकी टिप के बारे में और एक सक्सेस मंत्र के बारे में अब जान लेते हैं धनू, मकर, कुम्भ और मीन राशी के लोगों का दैनिक राशी फल धनू राशी करियर में लाब के योग बन रहे हैं रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे क्रोध पर नियंत्रन बनाए रखें खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा मकर राशी काम की अधिकता रहेगी करियर की समस्या हल होगी नए काम की योजना इस समय आप बनाएंगे खाने पीने की वस्तु का दान कर दें तो दिन बेहतर होगा कुम्भराशी परिवार में व्यस्तता बनी रहेगी नौकरी की इस्थितिया ठीक रहेंगी धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं भगवान को अगर पीले फूल अरपित कर दें तो दिन बेहतर होगा मीन राशी स्वास्थि का ध्यान बनाए रखें करियर में इस समय समस्या हो सकती है किसी मित्र की सहायता से इस मुश्किल समय में लाब होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर केले का दान कर दें तो दिन के मुश्किले कम हो जाएंगे तो ये तो रहा बारह राशियों का दैनिक राशी फल और नकारात्मक उर्जा को दूर करने के उपाए अब जान लेते हैं आपके जीवन के लिए महत्वपूर्ण लकी टिप अगर आप नौकरी में बदलाव करना चाहते हैं आप चाहते हैं कि मेरी नौकरी जल्दी से जल्दी बदले और मुझे बेहतर नौकरी मिले तो हर बुद्धवार गाए को हरा फल या हरी सबजी खिलाईएगा अपने हाथों से हर बुद्धवार को गाए को हरा फल या हरी सबजी खिलाएं और मन में प्रात्ना करें बदलाव की आपका बदलाव अवश्य होगा अब जान लेते हैं दिनांग 26 सितम्बर 2024 दिन ब्रिहस्पती वार का सक्सिस मंत्र क्या है 26 सितम्बर ब्रिहस्पती वार को प्रातह काल भगवान कृष्ण को हल्दी का तिलक लगाईएगा इसके बाद वही तिलक अपने माथे पर अपने कंठ पर भी लगा लीजिएगा अगर आप प्रातह काल या दिन के समय में ऐसा करते हैं तो दिन भर के कारियों में आपको सफलता अवश्य मिलेगी तो आपका दिन शुब हो मंगल में हो इसी कामना के साथ मुझे दीजिये इजाजत